दिल्ली में एक बार फिर से लगा लॉकडाउं जानिये क्या खुला रहेगा और क्या रहेगा बंद कोरोना वाइरस के खत्रे को देखते हुए 19 अपरेल रात 10 बजे से दिल्ली में 6 दिन के लिए फिर से लगा लॉकडाउं अगले सोमवार यानि की 26 अपरेल सुबह 5 बजे तक लगा रहेगा लॉकडाउं जानि ये किन-किन चीजों पर रहेगी पाबंदी और क्या क्या रहेगा खुला सभी मॉल, जिम, स्पा, ओडिटॉरियम, असेंब्ली, हॉल, एंटरटेन्मेंट, पार्क बंद रहेंगे दिल्ली में रिस्त्रों में जाकर खाने पर पाबंदी होगी, हॉम डिलेवरी या टेक अवे की इजाज़त रही ये अस्पताल, सरकारी कर्मचारी, पुलिस, जिलादिकारी, बिजली, पानी, सफाही से जुड़े लोगों को कर्फिय में छूट मिलेगी अगर किसी को अस्पताल जाना है, वैक्सीन लगवाने जाना है या किसी बिमार को बाहर ले जाना है तो उन्हें बाहर जाने की छूट भी होगी दिल्ली में सभी प्राइवेट दफ्तरों में वर्क फॉम होम किया जाएगा सरकारी दफ्तरों में कुछ ही अफसरों के आने की इजाज़त होगी प्रवासी मजदूरू को कोई समस्या ना हो, उपराजेपाल ने इसके निर्देश दिये हैं ताकि अधिकारी अहम फैसले लें रेल्वे स्टेशन, बस स्टेशन, एरपोर्ट जाने वाले लोगों को छूट मिलेगी वीकली मार्केट को जोन के हिसाब से एक दिन में खोला जाएगा इसके लिए स्थानी अधिकारियों द्वारा इसकी सूचना दी जाएगी आपके बिजनिस का सच्चा साथी